हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो वीडियो शुरू हो रहा है शनिवार की सुबह से। सुबह साढ़े आठ बजे का टाइम है और मैं मॉर्निंग में उठी थी छः बजे। उसके बाद मैंने कुकिंग का काम अपना निपटाया और उसके बाद यहाँ पे हस्बैंड जाएंगे ऑफिस। आज दोनों बच्चों की तो छुट्टी है पर हस्बैंड जाएंगे तो हस्बैंड के लिए यहाँ पे मैं लंच बॉक्स उनका रेडी कर रही थी। तो रोटी और सब्जी ले जाएंगे और साथ में ले जाएंगे फ्रूट्स। फ्रूट्स में मैंने एक एप्पल कट करके रख दिया है और ऑरेंजेस आजकल जो कि एकदम बढ़िया बढ़िया मिल रहे हैं एकदम फ्रेश फ्रेश से, तो ऑरेंज लेके जाएंगे साथ में। तो जैसे हम लोग घर पे होते हैं, हम लोग तो फ्रूट्स वगैरह दिन में खा लेते हैं, पर हस्बैंड ऑफिस में होते हैं ना, तो वो दिन में तो घर पे आते नहीं हैं, सीधा रात को ही आते हैं। तो इसलिए मैं उनके लंच बॉक्स में रख देती हूँ एक दो फ्रूट, ताकि वो दिन में अपना खा लें। क्योंकि बच्चे स्कूल जाते हैं तो वो दिन में घर आ जाते हैं, तो बच्चों को मैं दिन में खिला देती हूँ और हस्बैंड नहीं खा पाते तो इसलिए उनको मैं ऑफिस के लिए ही रख देती हूँ। और यहाँ पे देखिए हस्बैंड का लंच बॉक्स भी रेडी हो चुका था, तो वो जा चुके हैं ऑफिस, जा रहे हैं, बस रेडी हो चुके हैं। और बच्चे मेरे अभी दोनों के दोनों लेटे ही थे, क्योंकि बच्चों को ना सैटरडे संडे का बहुत बेसब्री से इंतज़ार होता है। और मेरे को इतना ज़्यादा हेडेक हो रहा था ना सुबह से, पता नहीं क्यों इतना ज़्यादा दर्द हो रहा है सर में। तो बड़ी मुश्किल से मैंने खाना बनाया, मेरे में हिम्मत बिल्कुल नहीं थी खाना बनाने की, जैसे तैसे खाना बनाया और हस्बैंड को भेज दिया ऑफिस। तो आजकल मेरे चाय का साथी, जिस दिन अक्रिस की छुट्टी होती है ना, तो वो मेरा चाय का साथी होता है। वो बस मॉर्निंग में इंतज़ार करता है, मम्मा बस चाय बनाओ, हम दोनों चाय पियेंगे। बिट्टू इतना चाय नहीं पीती है। तो चलिए यहाँ पे अपनी चाय एंजॉय करते हैं पहले, फिर करते हैं अपने घर के काम।
तो देखिए जी, मैं चाय पी के बस बैठी थी और मेरी बेटी ने उठते ही ना तो ब्रश किया ना तो मुंह धोया और अपने क्ले से बना दिया एक टर्टर। टर्टर है ना?
हाँ हाँ।
वाओ, बहुत प्यारा लग रहा है।
Thank you.
पकड़ो।
इसको कुछ होना नहीं चाहिए।
सुबह सुबह लग गई अपना तामझाम खोल के। मुंह हाथ तो धो लो बेटा।
मैं नहीं चाहती, मेरे को मेरे को इतना मजा आता है ना खेलने के लिए, मैं बता नहीं सकती।
अक्रिस आपका क्या खो गया?
मुझे
इसकी जीन्स खो गई सुबह सुबह।
तो जैसे कि आज बच्चों की छुट्टी है तो बच्चों का तो दिन भर आज चलता ही रहेगा कुछ ना कुछ, और पूरी अलमीरा को वो आज फैला के रखेंगे दिन भर। आजकल मेरे बच्चों का यही होता है। अक्रिस का तो बहुत ज़्यादा ही फैशन, उसको इतना ज़्यादा फैशन करने का मन करता है ना, बिना जीन्स बिना सूज के वो घर में तक नहीं रहता है। जब वो बेड में आता होगा ना सोने के लिए, मेरे साथ लेटने के लिए, तभी वो बिना सूज के रहता होगा, नहीं तो वो सूज सुबह उठेगा, ब्रश वगैरह भी नहीं करेगा, सबसे पहले अपना रेडी हो जाता है, उसके बाद ही वो मुंह भी तभी धोएगा जब मैं जिद करूँ, नहीं तो छुट्टी के दिन उसका बस चले ना तो वो ब्रश भी ना करे। पर ये सारी चीज़ें ध्यान देनी पड़ती हैं, नहीं तो बच्चों का क्या है, वो तो दिन भर खेलते ही रहेंगे, उनको क्या मतलब है ब्रश करना है या फिर फ्रेश होना है हमें।
तो चलिए यहाँ पे फ़िलहाल अपनी एक मैंने चाय पी ली है, एकदम स्ट्रॉन्ग वाली चाय जिसको कहते हैं, ताकि मेरे सर का दर्द थोड़ा भागे। इतना तेज़ दर्द हो रहा था ना, मेरे में हिम्मत बिल्कुल नहीं थी कुछ करने की, पर घर ऐसा फैला हो और मैं आराम से बैठ जाऊँ ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि मुझे बेचैनी हो जाएगी ऐसे। जब तक मेरा घर साफ़ सुथरा ना होगा ना तो मैं बैठ भी नहीं सकती, चाहे मेरी तबीयत कितनी भी ख़राब हो। और चलिए फ़िलहाल लग गए अपने काम पे। तो झाड़ू वगैरह लगाने के बाद बारी आती है डस्टिंग की। और कल बिट्टू, हम जैसे मैंने आपको इससे पिछले वाले ब्लॉग में बताया था ना कि हम वहाँ गए थे, विशाल गए थे, तो वहाँ से बिट्टू अपने लिए क्ले लेके आई थी। तो बस वो क्ले से खेल लिया। ये देखिए अभी भी बस उसी पे ही लगी है, उससे कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ वो करती रहती है। और मुझे ये अच्छा भी लगा, जैसे बच्चों को ड्राइंग वगैरह है या फिर कुछ बनाने का है ना, तो बच्चे इससे काफ़ी सीख भी जाते हैं। और बिट्टू को तो बहुत ज़्यादा ड्राइंग में बहुत ज़्यादा उसकी चॉइस है, तो वो ड्राइंग भी काफ़ी अच्छी बना लेती है। तो सही है, फालतू के खेलों में ना भी रहे ना बच्चे, तो इससे कुछ ना कुछ तो सीखेंगे ही। तो वो बस उसी पे ही लगी है। और मुझे जो मेरा सेकंड वाला रूम है उसका फ़ैन मुझे साफ़ करना था, क्योंकि जैसे सर्दियाँ शुरू हो गई है तो फ़ैन चलने का तो कोई मतलब है नहीं आजकल। तो जैसे अभी मैं इनको अच्छे से एक बार साफ़ कर दूंगी ना, तो ये गर्मियों में तक साफ़ सुथरे ही रहेंगे, क्योंकि चलेंगे नहीं तो इनमें धूल भी नहीं बैठेगी। और पूरी डस्टिंग वगैरह करने के बाद इस वाले रूम का फ़ैन तो मैंने साफ़ नहीं करा, क्योंकि इस वाले रूम का फ़ैन साफ़ ही था, पर दूसरे वाले रूम का फ़ैन ना बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। उसको देख देख के बार बार मुझे लग रहा था अब करना है, अब करना है, पर आज मैंने कर ही लिया। और यहाँ पे फिर बारी आती है पोछा लगाने की, तो पोछे के लिए डाल दिया है मैंने फिनाइल। अच्छा, बहुत से लोगों को ना फिनाइल की खुशबू पसंद नहीं आती, मैंने बहुत से लोगों से सुना है, पर मुझे फिनाइल की खुशबू इतनी ज़्यादा अच्छी लगती है ना, मेरे को और कोई भी चीज़ पोछा लगाने के लिए पसंद नहीं है, बस मुझे फिनाइल की ही खुशबू बहुत पसंद आती है। जैसे लाइजॉल वगैरह होते हैं, ये सारी चीज़ें मुझे इतनी अच्छी नहीं लगती। जो खुशबू मुझे फिनाइल की लगती है ना, वो मुझे किसी चीज़ की नहीं लगती। तो फिनाइल डाल के अच्छे से पूरे घर में लग गया है पोछा भी, और बच्चों को दोनों को नहला दिया है मैंने। तो बिट्टू के आज मुझे बाल नहीं धोने थे, बस मैंने उसको वैसे ही नहलाया। आज रात को मैं उसके बालों में ऑयलिंग करूँगी पहले, तो कल संडे है जैसे, तो कल मैं उसको बाल धुला के नहला दूँगी। और घर में बच्चे इधर उधर घूमते हैं ना, तो सबसे पहला काम आजकल हम मम्मियों का यही होता है, सबसे पहले अपने बच्चों को पूरा पैक कर दे ताकि बच्चे खेले भी तो उनको ठंडा वगैरह कहीं से ना लगे। तो सबसे पहले अपने बच्चों को रेडी करते हैं, फिर मैं भी नहाऊंगी। वैसे नहाने में की ना हिम्मत बिल्कुल नहीं थी मेरे में, मन तो कर रहा था बस कंबल लेके लेट जाऊं, पर ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता है। बहुत सारे कपड़े भी धुलने थे, तो देखिए मैं भी नहा चुकी हूँ। उसके बाद मैं आ गई थी छत पे, क्योंकि कपड़े नीचे इतनी धूप आ नहीं रही है, तो मैंने सोचा क्यों ना आज छत में ही सुखा के आ जाऊं। तो बच्चे भी साथ में थे, बच्चों को भी सुबह से बच्चे इंतज़ार कर रहे थे कि मम्मा छत में चलो, हमें साइकिल चलानी है। तो मैं बच्चों को भी साथ में लेके आ गई थी। और यहाँ पे सबसे पहले अपने कपड़े सारे सुखा देते हैं। बच्चों के मैंने वो भी धोए थे, स्कूल बैग और उनके वाइट वाले शूज़ जो होते हैं ना, वो सारी चीज़ें भी मैंने आज धोई थी। तो सबको मैं छत में ले आई, पर उनका स्कूल बैग नीचे ही रह गया था। तो उसके लिए तो कल का दिन भी है जैसे संडे का, तो मैं उनको अब बालकनी में ही सूखने के लिए डाल दूँगी। सबसे पहले अपने जो ये बच्चों के कपड़े होते हैं इनको मैं अंदर साइड डाल दूँगी, नहीं तो ये सारे ग्रिल से ना नीचे गिर जाएंगे। और छत में जैसे ही हम आए ना, इतना बड़ा बंदर आ गया। आज तो बंदर ने सच में हमें काट दिया था। हम लोग ऑरेंज खा रहे थे बैठ के और वो एकदम ऐसा आया ना काटने के लिए, तो मुझे इतना ज़्यादा डर लगा। मैं खुद होती ना, मुझे इतना कुछ नहीं था डर, पर दोनों बच्चों में से किसी को भी अगर वो काट लेता फिर क्या होता। मेरा दिन भर नीचे जाके ना इतना मूड ख़राब रहा। जैसे ही मैं यहाँ पर बैठी ना, बस हमें बैठे मुझे बैठे हुए दो मिनट भी नहीं हुए होंगे, और मैं इसलिए ऑरेंज भी छत पे लाई थी कि आराम से बच्चों को भी थोड़ी देर धूप सेका दूंगी और मैं भी बैठ जाऊंगी। पर बंदर ने ना हमें बैठने नहीं दिया, इतना बड़ा बंदर आ गया और वो एकदम ऐसा आया ना हम पे जैसे काट देगा अब। तो मैंने उसको एक, पहले तो वो बैठा ही था, बिट्टू ने मुझे बताया मम्मा बंदर आ गया, तो मैंने अभी मैं देखना उसको एक ऑरेंज भी दूंगी, एक पीस ऑरेंज का, तो मैंने उसको दिया। जैसे मुझे लगा फिर चला जाएगा, क्योंकि कई बंदर होते हैं ना जो कुछ नहीं करते, पर कई बंदर बहुत शैतान होते हैं, वो सीधा काटने आते हैं। तो उसको मैंने एक पीस, ये देखिए मैं उसको एक पीस, ये मैंने एक पीस दिया और एक पीस जैसे दिया ना वो हम पे एकदम आया काटने के लिए, तो बच्चे बहुत डर गए थे। तो मैं उठी एकदम जैसे वो काटने आ रहा था, मैं सबसे पहले डंडा लेके आई, क्योंकि डंडे से थोड़ा बहुत डर जाते हैं। तो देखिए जैसे ही मैं डंडा लाई ना तो वो तुरंत अपना उसने रास्ता चेंज कर दिया। और पहले तो इतने गुस्से में था कि जैसे काट लेगा, पर जैसे ही डंडा दिखाया फिर वो भी शांत हो गया। और मैंने चुपके से वीडियो बनाई, वो तब तक भाग मतलब जा रहा था, मुझे पता था इधर नहीं आएगा। और नीचे आ गई हूँ और यहाँ पे रखे हैं बहुत सारे कपड़े। मैं नीचे आई ना, मेरा बहुत ज़्यादा मूड ख़राब हो गया कि अगर बच्चों को काट लेता तो क्या होता, वो एकदम ऐसा आया ना काटने, तो मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। तो चलिए फ़िलहाल यहाँ पे कपड़ों की तह लगाते हैं, उसके बाद बनाना है लंच, क्योंकि अभी मेरा लंच भी नहीं बना है। फ्रूट्स खा लिए हैं तो कुछ हल्का फुल्का ही बनाना है, वैसे बनाने का मन बिल्कुल नहीं है क्योंकि हिम्मत नहीं हो रही थी बिल्कुल भी। खाना भी, एक तो फ्रूट खा लिए थे फिर पेट भर गया था, और मैंने अभी एक टैबलेट ली तब जाकर मेरे सर्द का दर्द थोड़ा सा कम हुआ है। तो कपड़े वगैरह करते हैं उनकी जगह पर अरेंज पहले।
तो आ गए हैं नीचे छत में, जैसे ही गए ना तो मैंने आपको दिखाया कितना बड़ा बंदर आ गया था और फ्रूट्स लेके गए थे तो वो हमें दौड़ा देता। तो मैं डर के मारे बच्चों को नीचे लेके आ गई, क्योंकि बंदरों का कोई भरोसा नहीं होता है कब झपट जाए। और नीचे आए, अभी पौने दो हो गया है टाइम, अब बनाते हैं लंच। और आज लंच में ज़्यादा कुछ नहीं बनाऊंगी, हल्की सी खिचड़ी बनाऊंगी, क्योंकि अभी फ्रूट्स खा लिए ना तो पेट हमारा फुल हो गया है। और चलिए, हाँ
मम्मा खिचड़ी नहीं धोई बात,
इसको डेली झोई भात मतलब वही कड़ी चावल खाना होता है, इसकी कड़ी फेवरेट है। तो देखते हैं क्या बनता है। और फिलहाल आज के ब्लॉग को यहीं पे एंड करूंगी। I hope आप सभी ने आज का वीडियो एंजॉय किया हो। वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियोस को लाइक करना और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ मेरे वीडियोस को शेयर जरूर करना।
शेयर करना, शेयर करना।
और मैं आप सबसे मिलूंगी अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.
तब तक के लिए bye bye and take care.